Hello friends, welcome to daily current affairs. आज हम लोग जिन टॉपिक पे चर्चा करेंगे उसमें फर्स्ट है पायरेनीज माउंटेन्स। इसकी कंप्लीट पॉलिटी प्लस ज्योग्राफी हम लोग चेक करेंगे। वर्ल्ड बैंक ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी किया है, recipe for the liveable planet, उसके ऊपर चर्चा करेंगे। साथ ही में World Bank as a part of GS उसको भी कंक्लूड करेंगे। माधवा पेरुमल टेम्पल में कुछ इंस्क्रिप्शंस मिले हैं, उनकी भी बात करेंगे। जिडाल रिवर ऑफ आसाम क्यों न्यूज़ में है, इस पे चर्चा करेंगे। Widal test as a test for the diagnosis of typhoid, उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। और लास्ट में समअप करेंगे सूडान का जो रीजन है दारफर, ये क्यों न्यूज़ में है, इस पे चर्चा करके। आज है 10th May और आज शुरू करते हैं आज के current affairs in an MCQ format. So let get started. The first question, Pyrenees mountains recently news में है। ये एक नेचुरल बॉर्डर क्रिएट करती है किन दोनों देशों के बीच में? दो देशों के बीच में ये जो पायरेनीज माउंटेन्स है ये एक नेचुरल बॉर्डर क्रिएट करती है और वो दो देश कौन से हैं? So the option is France and Spain, that is option B, France और स्पेन। हाल ही में फ्रेंच प्रेसिडेंट उन्होंने चाइनीज प्रेसिडेंट जो है जी जिनपिंग उनको एक प्राइवेट टॉक के लिए इन पायरेनीज माउंटेन्स पे उन्होंने इस टॉक को अंजाम दिया है। तो इसी का नतीजा है कि ये माउंटेन्स चर्चा में आ गए हैं। पायरेनीज माउंटेन जैसा मैंने कहा कि एक नेचुरल बॉर्डर फॉर्म करते हैं between Spain and France, extending 500 kilometre from the Mediterranean and Atlantic. ये अटलांटिक और मेडिटेरेनियन के बीच में आइबेरियन पेनिनसुला जो है उसमें एक नेचुरल बॉर्डर है स्पेन और फ्रांस की। Politically divided between the Spain and France with Andorra in between. Aneto peak जो है उसका वो हाईएस्ट पॉइंट है। चलो इसको एक मैप के जरिए देखते हैं। ये है फ्रांस और यहाँ पे है स्पेन। इन दोनों के बीच में ये पायरेनीज माउंटेन्स है और ये है आइबेरियन पेनिनसुला और यहाँ पे है पोर्तुगाल। तो ये स्पेन और फ्रांस इन दोनों की नेचुरल बॉर्डर पायरेनीज माउंटेन्स है। कुछ ज्योग्राफिकली देखा जाए तो ये है आपका मेडिटेरेनियन सी और इस साइड में है आपका अटलांटिक ओशन। तो इन दोनों के बीच में ये पायरेनीज माउंटेन्स है। उसके अलावा देखा जाए तो बैलेरियक सी और अल्बोरान सी, ये सी भी इंपॉर्टेंट है surrounding the Spain. Okay, so ये पायरेनीज माउंटेन्स ऐसा कहा जाता है कि आइबेरियन पेनिनसुला जब यूरेशियन प्लेट के साथ में टकराया है तब जाके ये पायरेनीज माउंटेन्स फॉर्म हुए हैं। अगर और डिटेल में इनके ज्योग्राफी को स्टडी किया जाए तो यह है फ्रांस, यह है स्पेन, यह है पोर्तुगाल और यहाँ पे इन दोनों के बीच में एक नेचुरल बॉर्डर की तरह है पायरेनीज माउंटेन्स। जैसे मैंने कहा बैलेरियक सी और अल्बोरान सी ये दोनों स्पेन के सराउंडिंग है as a part of Mediterranean Sea और इस साइड पे है अटलांटिक ओशियन। तो अटलांटिक ओशियन और मेडिटेरेनियन सी के बीच में है पायरेनीज माउंटेन्स। और सबसे important the gulf, the strait of Gibraltar इन दोनों के बीच में, दैट मीन स्पेन और अफ्रीका के बीच में यहाँ पे स्थित है। So this is the geography in between the France and Spain. Next देखते हैं, Which organization published a report called as a recipe for the livable planet? तो वर्ल्ड बैंक ने हाल ही में ये रिपोर्ट जारी किया है और उसका जो कंप्लीट नेम है recipe for the livable planet achieving net zero emissions in the agri food system. Report emphasize करता है कि GHG emission from the agri food sector which is currently accounts for about third of the global emissions can be potentially reduced. Potentially reduce कर सकते हैं एग्री फूड सेक्टर से जो जीएचजी इमिशन होता है उसको। तो रिपोर्ट ने आइडेंटिफाई किया है top 10 agri food system emitters जिसमें शामिल है चाइना, ब्राजील, इंडिया, यूएस और इंडोनेशिया। ये जो agri food top 10 agri food system emitters है उनमें जो they are responsible for around 55% of the global agri food emission. तो मेजॉरिटी इमिशन सिर्फ ये 10 मेजर एग्री फूड सिस्टम इमिटर जो है ग्रीन हाउस गैस के वो है। तो इसी का नतीजा है कि W H O, ये सॉरी वर्ल्ड बैंक ने ये रिसीव फॉर लाइवेबल प्लैनेट के जरिए ये बताया है कि green house gas emission from agri food sector can be limited. World Bank short में देखें तो ये ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस जो हुई थी 1944 में, उसके बाद में 1946 में इसका एस्टेब्लिशमेंट है। Headquarter Washington DC, 189 currently the countries which are members. Aim इसका है to reduce the poverty and support the sustainable development, खास करके लोअर मिडल इनकम और मिडल इनकम कंट्रीज में। It consist of 5 institutions: IBRD, International Bank for Reconstruction and Development, IDA, International Development Association, IFC, International Finance Corporation, MIGA, Multilateral Guarantee Agency और ICSID, International Centre for Settlement of Investment Dispute. तो इंडिया फाउंडिंग मेंबर है वर्ल्ड बैंक का। इसमें से ICSID का इंडिया सदस्य नहीं है। तो this is all about the World Bank. Next देखते हैं, हाल ही में कुछ इंस्क्रिप्शंस मिले हैं श्री माधवा पेरुमल टेम्पल में। उसमें एक ट्रेड रूट के बारे में जिक्र किया गया है जो कि थाउजेंड ईयर्स एगो ये ट्रेड रूट एस्टेब्लिश था। उसमें है Kongu region in western Tamil Nadu, southern Karnataka और केरला, ये वो ट्रेड रूट था जो कि thousand years ago it was establish. तो ये जो Kongu region in western Tamil Nadu है, you can see it over here, Kongu, Kongu Nadu, जिसमें धर्मापुरी डिस्ट्रिक्ट, ईरोड, नीलगिरी, कोयम्बतूर, तिरुपुर, डिंडीगुल डिस्ट्रिक्ट, सालेम, ये सब डिस्ट्रिक्ट्स कोंगू नाडु में या कोंगू रीजन में आते हैं। और वहाँ से कर्नाटका और केरला ट्रांसपोर्ट करना इजी है। ये ट्रेड रूट इन इंस्क्रिप्शंस में श्री माधवा पेरुमल टेम्पल में बताया गया है। ये जो आप पीछे टेम्पल देख रहे हो, ये टेम्पल है श्री माधवा पेरुमल टेम्पल का, जिसकी दैती थी विष्णु, विष्णु की वर्शिप वहाँ पे होती थी। और no need to say that as a part of southern India the architecture will be Dravidian architecture. Next, where does the Jiadhal river originate from? So ये जिदाल रिवर जो है, जो आसाम में स्थित है, ये ओरिजिनेट होती है सब Himalayan mountains of Arunachal Pradesh. हाल ही में हेवी प्रेसिपिटेशन या heavy rainfall in Assam causes very important actively reshaping the path of Jiadhal river. ये अपना कोर्स चेंज कर रही है, उसी का नतीजा है कि हेवी सॉइल इरोजन और एग्रीकल्चर के लिए बहुत बड़ा थ्रेट ये बन गई है। ये जैसा कि मैंने कहा originates in sub Himalayan mountains at an altitude of 1247 and serves as a northern tributary of Brahmaputra river. अगर इसको मैप में देखा जाए तो this is how the Jiadhal river और ये ब्रह्मपुत्रा को यहाँ पे कनेक्ट करती है। सो अरुणाचल प्रदेश, आसाम में ये ब्रह्मपुत्रा को मिलती है और यहाँ से ब्रह्मपुत्रा का फ्लो भी बढ़ जाता है। Widal test is used to diagnose typhoid, that is option C. Widal test की न्यूज में है इसलिए क्योंकि टाइफाइड के डिटेक्शन के लिए विडाल टेस्ट का रैम्पेंट यूज होने लगा है। हालाँकि विडाल टेस्ट की टाइफाइड के एक्यूरेसी के लिए एक क्वेश्चन मार्क क्रिएट है, फिर भी इसका यूज बहुत ज़्यादा होने लगा है। विडाल टेस्ट एक्चुअली, अ, ये एंटीबॉडीज डिटेक्ट करती है जब भी, अ, टाइफाइड का बैक्टीरिया that is दी साल्मोनेला टाइफी जब ये बॉडी में एंटर करता है तब बॉडी एंटीबॉडीज क्रिएट करती है और इन एंटीबॉडीज को डिटेक्ट करने का काम विडाल टेस्ट करती है। लेकिन इसकी वजह से Widal test is not that much accurate, ये फॉल्स पॉजिटिव या नेगेटिव रिजल्ट भी देती है और यही सबसे बड़ा एक्यूरेसी के लिए रीजन बना हुआ है। टाइफाइड जैसा कि मैंने कहा साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया से बनता है through a contaminated food and water, presenting a very enteric fever with symptoms like high fever, stomach pain, weakness, nausea, vomiting or rash. So this is the Widal test. Next, Darfur region हाल ही में अपनी हंगर क्राइसिस के लिए चर्चा में है, न्यूज में है। तो दारफर रीजन लोकेटेड कहाँ पे है? तो it is actually been located into the western part of Sudan. Sudan जो कंट्री है, अफ्रीकन कंट्री, उसके वेस्टर्न पार्ट में ये दारफर जो रीजन है, ये upsc में एक बार आया हुआ है क्वेश्चन, तो ये लोकेटेड है। UN warns the imminent starvation in Darfur as escalating violence worsens the country's hunger crisis. जो वायलेंस यहाँ पे चालू है उसकी वजह से हंगर क्राइसिस ज़्यादा गहराते जा रहा है। It is a region in the western Sudan that has been plagued by violent conflict and humanitarian crisis. यहाँ पे इथनिक टेंशन्स बहुत ज़्यादा है between Arab and African communities, leading to the widespread violence and human rights abuse. यहाँ पे जो वायलेंस चल रहा है that is quite a long violence और सिविल अनरेस्ट जो है वो बहुत देर से चल रहा है। इसको हम लोग ज्योग्राफिकली देखते हैं कि ये है आपका सूडान और सूडान के वेस्टर्न साइड में ये है दारफर रीजन जो कि न्यूज़ में है for his hunger crisis, for its hunger crisis. इसके सराउंडिंग कंट्रीज देखते हैं। सूडान के सराउंडिंग है Egypt, Libya, Chad, Central African Republic, Ethiopia and Eritrea. ये इथियोपिया और इरिट्रिया हॉर्न ऑफ अफ्रीका के मेंबर है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका। सो आपके लिए आज का क्वेश्चन रहेगा कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका में चार कंट्रीज है, उसमें से इरिट्रिया, इथियोपिया प्लस दो कंट्रीज है, उनके नाम आपको कमेंट बॉक्स में मेंशन करना है। So this is all about the today's current affairs. I hope you like the video. अगर एफर्ट अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, and let me know the comments how you feel, what improvements we need to make. I am waiting for your comments. Thank you for attending. Have a nice day.